Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे ट्रायंगल वाले ही क्वेश्चन को आज हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। इसमें हमने क्या क्या पढ़ लिया, एक इनसाइड पढ़ लिया है, दूसरा आउटसाइड, एक केंद्र के अंदर की तरफ, एक केंद्र के बाहर की तरफ, ठीक है। इन दोनों में हमने कितने कितने क्वेश्चन किए थे, दो दो क्वेश्चन कर लिए थे। आज हम क्या पढ़ेंगे, इन दोनों का मिक्सचर पढ़ेंगे, ठीक है। इनसाइड और आउटसाइड के भी आज हम दो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम इंग्लिश की तरफ। ये रहा इंग्लिश पे। तो चलिए अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। ये क्वेश्चन दिख रहा बड़ा है भले, लेकिन क्या है, उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। दिख रहा बड़ा है, आधी इन्फॉर्मेशन तो क्या दी हुई है, आधी तो लिखी हुई है। ये ये पर्सन है, इस टेबल में बैठे हुए हैं, फेस इस साइड है, ऐसे बैठे हुए हैं, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन से आधा लिखा हुआ है, तो क्वेश्चन को देख के घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है देखो, छः फ्रेंड्स हैं, कौन कौन, M N O P Q R, ठीक है। Are sitting in triangular table, ठीक है। Some are facing inside and some are facing outside, ठीक है। अब इसने बता दिया कुछ व्यक्ति इनसाइड देख रहे हैं, कुछ व्यक्ति आउटसाइड। हमें पता है क्या कहाँ देख रहे हैं, नहीं, अभी तक की इन्फॉर्मेशन में हमें नहीं पता, ठीक है। In each middle side two person are sit, two person are sitting, ठीक है। इसने बता दिया कि हर मिडिल साइड पे दो दो बंदे बैठे हुए हैं, ठीक है। अब इनमें से कुछ अंदर देख सकते हैं, कुछ क्या देख सकते हैं, बाहर देख सकते हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा है, अब इसने इन्फॉर्मेशन दे दी हमें, R sits third right of P, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इस क्वेश्चन इस इन्फॉर्मेशन को नोट कर लेते हैं। आर कहाँ बैठा हुआ है, थर्ड राइट पे है पी के, ठीक है, हमने ली। अब मैं यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करूँगी क्या, नहीं, अभी मैं क्या करूँगी, सारी इन्फॉर्मेशन देख लूँगी। अगर मुझे कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है जिससे कि मुझे किसी का फेस इनसाइड है कि आउटसाइड है ये पता चल गया और उससे रिलेटेड अगर मुझे इन्फॉर्मेशन दिख गई तो मैं क्या करूँगी, वहाँ से अपना क्वेश्चन स्टार्ट कर दूँगी। अगर मुझे ये नहीं मिला तो मैं क्या करूँगी, पी का फेस एक बार इनसाइड ले लूँगी, पी का फेस एक बार आउटसाइड लेके मैं अपना क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट कर दूँगी, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या करते हैं, अब आगे भी इंफॉर्मेशन को हम लिख लेते हैं, ठीक है। आर के थर्ड राइट पे पी है। अब क्या बोल रहा है ये, O sit second left N के, ठीक है। ओ कहाँ बैठा हुआ है, सेकंड लेफ्ट पे है एन के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, P is neighbour of N, ठीक है। पी किसका है, एन का नेबर है, ठीक है, पी नेबर है एन का। And they are not facing in the same direction. अब क्या बोल रहा है कि जो पी है और एन की बात हो रही है, they are facing They are not facing in the same. अब ये दोनों एक ही दिशा में नहीं देख रहे, मतलब अगर पी इनसाइड देख रहा है तो एन कहाँ देखेगा, आउटसाइड। अगर पी आउटसाइड देख रहा है तो एन कहाँ देखेगा, इनसाइड। ठीक है, इसके कहने का मतलब ये है कि दोनों क्या है, अलग अलग डायरेक्शन में देख रहे हैं। ठीक है, मैं अब कैसे लिख लेती हूँ, इसे मैं लिख लेती हूँ पी एन और ये अपोजिट, ठीक, अपोजिट का मैंने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, देखो यहाँ तक का हो गया। अब क्या बोल रहा है, M sits adjacent to R and N, मतलब एम कहाँ बैठा हुआ है, आर और एन के पास बैठा है, मतलब आर और एन का क्या हो गया, ये नेबर हो गया, पड़ोसी हो गया। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, क्यू फेसिंग आउटसाइड। अब देखो, अब यहाँ पे इसने मुझे क्यू का फेस बता दिया, क्यू कहाँ देख रहा है, आउटसाइड की तरफ देख रहा है। ठीक है, तो मैंने इस इन्फॉर्मेशन को नोट कर ली। अब क्या बोल रहा है ये, and opposite direction of P and N। ठीक है, Q is facing outside and opposite direction of P and M। अब क्यू क्या है, देखो क्यू आउटसाइड देख रहा है और ये क्या है, क्यू ही जो है वो क्या है, पी और एम की क्या है, अपोजिट डायरेक्शन, मतलब अगर ये आउटसाइड है तो इन दोनों कहाँ हो गए, इनसाइड। ठीक है, इसका लैंग्वेज, इसका बोलने का मतलब क्या है कि क्यू जो है वो अपोजिट डायरेक्शन देख रहा है किसके, पी और एम के, मतलब क्यू अगर आउटसाइड है तो पी और एम कहाँ आ गई, पी और एम आ गई इनसाइड, हमने लिख लिया। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, और in each side only one person is facing inside, मतलब देखो अब क्या बोल दिया, देखो अब इससे मुझे पता चल गया यहाँ पे दो दो व्यक्ति बैठे हुए थे और ये क्या बोल रहा है कि हर साइड पे एक बंदा ऐसा है जो क्या है, केंद्र की अंदर की ओर देख रहा है। ठीक है, मतलब अगर एक बंदा ये अंदर देखेगा तो दूसरा बाहर देखेगा, ये अगर अंदर देखेगा तो ये बाहर देखेगा। ठीक है, हमें नहीं पता, हो सकता है ये बाहर देखे, हो सकता है ये अंदर देखे। ठीक है, हमें इतना नहीं पता, पर इतना ज़रूर पता है कि एक बंदा बाहर देखेगा तो एक बंदा अंदर देखेगा। इससे क्या पता चला मुझे कि तीन पर्सन ऐसे हैं जो क्या है आउटसाइड है और तीन पर्सन ऐसे हैं जो क्या है इनसाइड है। ठीक है, इतनी इन्फॉर्मेशन मुझे पता चल गई, तो इसको लिखने की ज़रूरत हमें नहीं है। ठीक है, और क्या बोल रहा है, O is facing towards the centre, मतलब ओ कहाँ देख रहा है, ओ भी अंदर की ओर देख रहा है। ठीक है, तो अब मैं यहीं पे लिख लेती हूँ ओ भी क्या है, सेंटर की ओर देख रहा है। ठीक है, तो अब हम अपना डायग्राम बनाना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, ये हमने बना लिया। ठीक है, अब मैं क्या करूँगी, अब दो डायग्राम बना के चलूँगी। ठीक है, मैंने आप लोग को बता रखा है सर्कल और वाले में हम क्या करते हैं, जब भी इनसाइड आउटसाइड रहता है हम कैसे बनाते हैं, जैसी जैसी इन्फॉर्मेशन दी रहती है उस हिसाब से हम अपना सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, ट्रायंगल वाले में हम हमेशा दो डायग्राम बना के चलेंगे। अब देखो, अब यहाँ पे मुझे पता है किसका किसका फेस पता है, एक तो क्यू का फेस पता है, तो क्यू से रिलेटेड मुझे यहाँ पे ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन दिख रही है जिससे मैं क्वेश्चन स्टार्ट कर सकूँ? बिल्कुल नहीं।
ओ दिया है, ओ का फेस इनसाइड ओ से रिलेटेड है, बिल्कुल एक इन्फॉर्मेशन दी हुई है। एन के सेकेंड लेफ्ट पे ओ है, ओ का फेस मुझे पता है पर एन का पता है कि जिसके मैं लेफ्ट राइट ले सकती हूँ, नहीं पता, तो हम ओ से भी स्टार्ट नहीं कर सकते, मतलब क्यू से भी स्टार्ट नहीं होगा, ओ से भी स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है। अब एम, एम का फेस पता है मुझे इन साइड, अब एम से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन है, बिल्कुल है, एम नेबर है आर और एन का। अब इससे मैं स्टार्ट कर सकती हूँ क्या, कुछ नहीं कर सकती। एम का नेबर ले लूँगी अगर मैं आर और एन का, तो फेस मुझे पता थोड़ी ना कौन अंदर देख रहा है कौन बाहर। एम का तो फेस पता है मुझे इन साइड है, पर आर इस तरफ आएगा कि आर इस तरफ आएगा, ऐसे मुझे पता है क्या, नहीं, तो मैं इससे भी स्टार्ट नहीं कर सकती, ठीक है। हम क्यू से भी स्टार्ट नहीं कर सकते, ओ से भी स्टार्ट नहीं कर सकते, एम से भी नहीं। अब बारी आती है पी की। अब पी के बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन स्टार्टिंग पे ही दे दी गई थी कि पी थर्ड राइट पे है आर के, ठीक है, मतलब पी के थर्ड राइट पे आर है, ठीक है। अब मैं पी को एक बार इस साइड पे लिख लेती हूँ, पी का फेस मुझे पता है इन साइड, तो एक बार हम इस तरफ लिख लेते हैं, पी को एक बार हम इस तरफ लिख लेते हैं, ठीक। एक इन साइड है तो अगला वाला कौन आ जाएगा, आउटसाइड, ठीक है, अगले का फेस कहाँ जाएगा, आउटसाइड, ठीक है। पी का पता चल गया मुझे इन साइड, ये हो गया। अब पी के थर्ड राइट पे आर है तो राइट साइड ये हो जाएगा एक दो और थर्ड राइट पे आर, पी के एक दो और थर्ड राइट पे आर, ठीक है। इतना इन्फॉर्मेशन हमने क्या किया, नोट करके रख लिया। अब क्या बोल रहा है, एन के से, अब देखो ये पी और आर पता है, अब एन और ओ पता है क्या, नहीं। अब क्या करेंगे, पी नेबर है एन का, ठीक है, पी नेबर है एन का, मतलब एक बार एन इधर आ जाएगा, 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 ठीक है। ये वाली इन्फॉर्मेशन भी हो गई। अब बोल रहा है मुझे पी और एन क्या है, अपोजिट डायरेक्शन है, ठीक है, मतलब एन बाहर की ओर आएगा, इसमें भी एन बाहर की ओर आएगा, ठीक है। क्यों बाहर की ओर आएगा, क्योंकि पी क्या अपोजिट डायरेक्शन है एन का, ठीक है, तो पी अंदर की ओर है तो एन डेफिनेटली बाहर की ओर रहेगा, ठीक है। मैंने बना लिया दोनों को बाहर की ओर। अब क्या बोल रहे हैं, एन के सेकेंड लेफ्ट पे ओ है, अगर मैं एन ये वाला मानूँ तो लेफ्ट साइड ये वाला आएगा, तो यहाँ पे तो ऑलरेडी कौन बैठा हुआ है, आर, तो ओ आ सकता है क्या, नहीं, मतलब एन यहाँ पे नहीं आएगा, तो एन कहाँ पे आएगा, यहाँ पे ही फिक्स आएगा, ठीक है। अब एन के सेकेंड लेफ्ट पे मुझे क्या लेना है, ओ, मैंने लिख दिया ओ, ठीक है, ये वाला इस पे जम गया। अब नीचे वाले पे आती हूँ मैं, एन के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आना है, ओ, तो एन के सेकेंड लेफ्ट पे ओ आएगा क्या, नहीं, यहाँ पे तो आर आ गया, तो ये जमेगा क्या, नहीं, ठीक है, ये जमेगा क्या, नहीं। इसका फेस मैंने हटा दिया क्योंकि इसका फेस फिक्स नहीं था, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो अब क्या बोल रहा है, एन के सेकेंड लेफ्ट पे ओ है, तो एन अगर मैं ये वाला एन को मान लूँ तो एन के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया, ओ आ गया, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमारी हो गई फिक्स। अब बोल रहे हैं एम नेबर है आर और एन का, तो आर ये रहा, एन ये रहा, तो एम आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आर ये रहा, एन ये रहा, तो एम आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, नेबर आ गया इनका। और इन्फॉर्मेशन क्या दी हुई है, आर नेबर एम नेबर था आर और एन का। अब क्या बोल रहा है, देखो ये हो गया। अब एक ही प्लेस बची क्यू की, तो हम क्यू को लिख लेते हैं, ठीक है। और क्यू कहाँ देख रहा है, आउटसाइड। अब क्यू आउटसाइड देख रहा है तो ओ कहाँ देखेगा, अंदर। क्यू आउटसाइड देख रहा है तो आर कहाँ देखेगा, अंदर, ठीक है। एम बाहर देख रहा, एन बाहर देख रहा था तो एम कहाँ देखेगा, अंदर, ठीक है। और आर और एम का इसमें अभी हमें नहीं पता सेकेंड वाले डायग्राम में, ठीक है। ये हो गया। अब बोल रहा है एम कहाँ देख रहा है, इनसाइड। मैंने लिख लिया एम इनसाइड तो are outside, ठीक है। अब दोनों में तो अरेंज हो गया। अब सिर्फ इसमें एक ही इंफॉर्मेशन बची जिससे कि मेरा डायग्राम फिक्स होना है, वो कौन सी है कि ओ जो है वो कहाँ है, इनसाइड। इस वाले डायग्राम को अगर मैं देखूं तो ओ का फेस तो बाहर आ गया, तो ये ये डायग्राम क्या आ गया मेरा, गलत। इस वाले में क्या है, ओ का फेस अंदर है, मतलब ये डायग्राम डेफिनेटली हमने सही बनाया, ठीक है। तो इसमें हमें क्या क्या मिला, Q O P N M R, ठीक है। क्यू का फेस बाहर की ओर, ओ का फेस अंदर की ओर, पी का फेस भी अंदर की ओर, एन का फेस बाहर की ओर, एम का फेस अंदर की ओर, आर का फेस बाहर की ओर, ठीक है। अब ये डायग्राम हमारा हर कंडीशन को, हर इंफॉर्मेशन को हमारी फॉलो कर रहा है, ठीक है। ये समझ में आया, बिल्कुल एक एक करके बनाएंगे, जैसे जैसे कड़ी जोड़ते जाएगी वैसे वैसे हम सॉल्व करते जाएंगे, ठीक है। अब चलते हैं इसी टाइप के दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं इंग्लिश की तरफ। ये रहा इंग्लिश पे, क्या बोल रहा है, छह दोस्त हैं, कौन कौन, T U W X Y Z, ठीक है। Are sitting around a triangular table, ठीक है। एक ट्रायंगुलर टेबल में ये बैठे हुए हैं। The persons who are sitting at the corner, अब यहाँ पे कॉर्नर और मिडिल की बात हो गई, ठीक है। जो कॉर्नर पे बैठे हुए हैं उनका फेस कहाँ बोल दिया इसने, इनसाइड, मतलब कॉर्नर वाले कहाँ देख रहे हैं, सेंटर पे देख रहे हैं, मैंने बना लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, and the person who are sitting at the middle side are facing outside. अब बीच वाले कहाँ देख रहे हैं, बाहर की ओर, ठीक है। हमने ये बना लिया, ऐसे ऐसे व्यक्ति देख रहे होंगे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो इतना लिख लिया, आधी तो इन्फॉर्मेशन यही थी कि कैसे बैठे हैं और किस तरफ फेस है, ठीक है, और कौन कौन से व्यक्ति हैं, ये लिख लिया। अब क्या बोला है, W is neighbour of dead person. अब हम क्या करेंगे, अपना इन्फॉर्मेशन लिखने लग जाएंगे, ठीक है। डब्लू नेबर है किसका, उस व्यक्ति का नेबर है जो क्या है, W is neighbour of dead person, W उस व्यक्ति का नेबर है। Who is second right of T, जो क्या है टी के सेकंड राइट पे है, मतलब यहाँ पे जो बंदा आएगा एक्स वाई जेड वहीं यहाँ पे आएगा, ठीक है। इस टाइप का मैंने क्वेश्चन आप लोग को पहले करा रखा है, ठीक है। ये क्या बोल रहा है कि डब्लू नेबर है उस बंदे का जो क्या है टी के सेकंड राइट पे है, ठीक है। मतलब ये दोनों बंदे क्या हैं, सेम बंदे आएंगे, ठीक है। डब्लू नेबर है उस बंदे का जो टी के सेकंड राइट पे है, ठीक है।
W is neighbour of that person who is second right of T, जो टी के सेकंड राइट पे उस बंदे का डब्लू नेबर है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, X is neighbour of U। अब हमने लिख लिया एक्स क्या है, पड़ोसी है किसका, यू का, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, who sits. अब एक्स है, यू है, फिर हु है, तो हु किसके लिए यूज़ हो गया, यू के लिए, ठीक है। हु किसके लिए उपयोग हो रहा है, यू के लिए। अब बोल दिया इसने U sits third right of W, ठीक है, who sits third right of W हमने लिख लिया, ठीक है। डब्लू के थर्ड राइट पे यू बैठा हुआ है। और क्या बोल रहा है, Z sits second left of X। Z कहाँ बैठा हुआ है, सेकेंड लेफ्ट पे है किसके, एक्स के, हमने लिख लिया Z sit second left of X। और क्या बोल रहा है, the person who is facing outside, वो बंदा जो क्या है आउटसाइड देख रहा है, मैंने लिख लिया आउटसाइड वाला बंदा, ठीक है। Sits third right of Y, मतलब थर्ड राइट पे है वाई के। अब ये ये बोल रहा है कि the person who is facing outside, वो बंदा जो क्या है बाहर की तरफ देख रहा है, sits third right of Y, Y के दाएं तीसरे बैठा हुआ, मतलब वाई के थर्ड राइट पे बाहर साइड वाला आना चाहिए, ठीक है। अब मैं इस इंफॉर्मेशन से मैं कौन सी वाली इंफॉर्मेशन से स्टार्ट कर सकती हूँ, मैं क्या करूँगी, देखो अब फेस मुझे नहीं पता, ठीक है, फेस पता होना ज़रूरी है जब तो मैं कॉर्नर और मिडिल पे बैठाऊंगी, ठीक है। मुझे फेस पता है सिर्फ वाई के थर्ड राइट पे कोई आउटसाइड वाला बैठा है, ठीक है, वाई के थर्ड राइट पे कोई आउटसाइड वाला बैठा है। अब मैं इससे स्टार्ट कर सकती हूँ क्या, नहीं कर सकती, क्योंकि वाई से आगे पीछे कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी हुई है जिससे कि मैं आगे का क्वेश्चन सॉल्व कर पाऊँ। तो मैं इस इस इन्फॉर्मेशन का मेरा यूज़ नहीं हो रहा है। इनसाइड और आउटसाइड तो कुछ काम ही नहीं आया इस पर, ठीक है। दिया भले था ये वाला इन्फॉर्मेशन बट काम पे आया क्या, नहीं, क्योंकि वाई से रिलेटेड और कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी हुई है। तो अब मैं क्या करूँगी, अब मैं दो डायग्राम बना के चलूँगी, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, दो डायग्राम बना के चलूँगी, ठीक। ये मैंने डायग्राम बना लिया। अब क्या करना है मुझे, अब देखो टी टी के सेकंड राइट पे जो बंदा है वो डब्लू का नेबर है ये, और फिर डब्लू से भी रिलेटेड मुझे इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो मैं डेफिनेटली यहाँ से क्या कर सकती हूँ, स्टार्ट कर सकती हूँ, ठीक है। तो एक बार टी को हम ले लेंगे मिडिल पे, एक बार ले लेंगे टी को हम कॉर्नर पे, ठीक है, क्योंकि मुझे नहीं पता अभी टी मिडिल पे आएगा कि कॉर्नर पे, इसमें से एक ही क्या होगा हमारा डायग्राम सही होगा, ठीक है। तो हम दो बना के चलते हैं। टी को एक बार मैंने ले लिया मिडिल पे, टी को एक बार ले लिया मैंने कॉर्नर पे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, पहले वाले डायग्राम में मैं अगर देखूं तो टी के सेकंड राइट पे, मतलब टी का सेकंड राइट कौन सा आ जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे कोई बंदा बैठा हुआ है, वो क्या है, डब्लू का नेबर है, ठीक है। टी के सेकंड राइट पे कोई बंदा बैठा हुआ है जो क्या है, डब्लू का नेबर है, ठीक है। हमने पहले डायग्राम पे ऐसे बना लिया ये दोनों इन्फॉर्मेशन से। अब नीचे वाले पे आऊँ तो टी के सेकंड राइट पे कोई बंदा है जो नेबर किसका है, डब्लू का, ठीक है। दूसरे पे भी मैंने ये बना लिया, मुझे पता नहीं अभी डब्लू किस तरफ आएगा, ठीक है। तो हम दोनों लेके चलते हैं। अब क्या बोल रहा है कि डब्लू के थर्ड राइट पे कौन है, यू है, ठीक है। डब्लू के थर्ड राइट पे कौन है, यू है। अगर मैं नीचे वाले डायग्राम पे देखूँ तो डब्लू अगर मैं यहाँ पे लूँ तो इसका थर्ड राइट कौन सा हो जाएगा, ए, दो तीन, तो यहाँ पे तो टी बैठा हुआ है, यहाँ पे यू आएगा क्या, नहीं, मतलब ये वाला डब्लू क्या होगा, नहीं बैठेगा यहाँ पे, तो डब्लू कहाँ फिक्स हो गया, यहाँ पे, ठीक है, डब्लू यहाँ पे फिक्स हो चुका है, तो हम डब्लू को यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं बिल्कुल, ठीक है। डब्लू बैठा हुआ है, डब्लू के थर्ड राइट पे यू लेना है, तो डब्लू के एक दो और ये तीन, डब्लू के थर्ड राइट पे कौन आ गया, एक दो तीन, राइट साइड ये वाला रहेगा मेरा, ठीक है, राइट साइड इस तरफ आएगा, तो हम क्या ले लेंगे, डब्लू के थर्ड राइट पे यू को ले लेंगे, तो यू आ गया यहाँ पे, ठीक है, कहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई ये वाली इन्फॉर्मेशन से, ठीक है। ऊपर वाले डायग्राम पे आऊँ तो अगर डब्लू में ये वाला ले लूँ तो डब्लू के थर्ड राइट पे कौन आना है, यू, तो ये वाला इसका राइट साइड हो जाएगा, ठीक है। तो एक दो तीन, थर्ड राइट पे कौन आ गया, टी आ गया, तो ये क्या होगा, डब्लू यहाँ पे बैठेगा क्या, नहीं बैठेगा, तो डब्लू कहाँ पे फिक्स हो गया, ये वाला डब्लू फिक्स हो गया, ठीक है। डब्लू के थर्ड राइट पे क्या लेना है, यू, तो हमने यू को भी फिक्स कर दिया, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, डब्लू और यू क्या हो गए, फिक्स हो गए। अब क्या बोल रहा है देखो आगे, अब क्या बोल रहा है ये, इतनी बातें समझ में आई ना कि डब्लू के थर्ड राइट पे कौन था, यू था, ठीक है। अब एक्स नेबर है किसका, यू का, ठीक है, एक्स नेबर है यू का, या तो एक्स यहाँ पे आना है या तो एक्स यहाँ पे, ठीक है, एक्स या तो यहाँ पे आना है, एक्स या तो यहाँ पे आना है, इतनी इन्फॉर्मेशन हो गई। अब क्या बोल रहा है, एक्स के सेकेंड लेफ्ट पे जेड चाहिए, ठीक है, ये वाली इन्फॉर्मेशन बोल रही है कि एक्स के सेकेंड लेफ्ट पे जेड चाहिए। अगर एक्स यहाँ पे बैठा दूँ तो एक्स के सेकेंड लेफ्ट पे तो डब्लू आ गया, तो जेड आ सकता है क्या, नहीं, तो एक्स कहाँ पे फिक्स हो गया, ऊपर पे, ठीक है। एक्स कहाँ पे फिक्स हो गया, यहाँ पे हमने लिख लिया एक्स। अब एक्स के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आना है, जेड, एक्स के एक दो सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया, जेड, ठीक है, ये हमने बना लिया। अब क्या बोल रहा है नीचे वाले डायग्राम में, एक्स के सेकेंड लेफ्ट पे एक्स अगर यहाँ पे ले लूँ, ठीक, तो सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ जाएगा, डब्लू, पर चाहिए तो मुझे जेड, तो एक्स यहाँ पे नहीं आएगा, एक्स कहाँ पे फिक्स हो गया, ये वाला, ठीक है, एक्स के सेकेंड लेफ्ट पे चाहिए मुझे जेड, ये फिक्स हो गया। बचा कौन, बचा कौन है, वाई, ठीक है। तो अब वाई के लिए एक ही प्लेस बची है, यहाँ पे ये वाली और यहाँ पे ये वाली, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखो, वाई के जो थर्ड राइट पे है, वाई के जो थर्ड राइट पे है वो क्या है, आउटसाइड देख रहा है, ठीक है। अगर ऊपर वाले डायग्राम की बात करूँ मैं तो वाई के थर्ड राइट, वाई ये रहा, इसका थर्ड राइट इस तरफ आएगा, एक दो तीन, ये कहाँ देखना चाहिए था, आउटसाइड पर, ये कहाँ देख रहा है, सेंटर, मतलब ये वाला डायग्राम क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। अगर नीचे वाले डायग्राम की बात करूँ, क्या बोल रहा है, वाई के थर्ड राइट पे वाई बैठा हुआ है यहाँ पे, इसका थर्ड राइट कौन सा हो जाएगा, ये वाला साइड उसका क्या होगा, राइट साइड होगा, ठीक है।
थर्ड राइट पे कौन बैठा है, आउटसाइड वाला, तो एक दो तीन, जेड बैठा है, बिल्कुल आउटसाइड देख रहा है, मतलब ये वाला डायग्राम हमारा क्या हो गया, बिल्कुल सही हो गया, ठीक है। ये बातें समझ में आई, एक एक करके इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, हमने उसको क्या किया, धीरे धीरे सॉल्व कर लिया, ठीक है। दो हमारा ऐसा चल रहा था कि या तो यहाँ पे होगा या तो वहाँ पे होगा, ऐसे वाली कंडीशन इसमें हमारी चल रही थी, पर उसमें से भी एक फिक्स होना था और एक नहीं होना था, ठीक है, तभी तो क्वेश्चन आगे बढ़ रहा था। तो आज का सेशन हम यहाँ पे एंड अप करते हैं, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि ये सेशन आपको पसंद आया होगा। कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। जितना हो सके आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए, ठीक है। जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा और जितने लोगों को आप जोड़ सकते हैं उतने लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.